Good morning to all, welcome to my channel A T S I Institute. I hope all you are fine. तो चलिए, जिस चीज़ का हमें इंतज़ार था, du का प्रेस रिलीज notification आ चुका है। इसके अनुसार अब जो आपके एग्ज़ाम है वो एक जुलाई से कंफर्म हो चुके हैं। इसमें जो लिखा गया है, conduct of examination for final semester terms year for academic session two thousand nineteen twenty in view of COVID nineteen will be start from first July two thousand twenty. जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच जो होंगे वो हमारे किसके एग्जाम होंगे, फाइनल ईयर, मतलब थर्ड ईयर या सेकेंड ईयर जो पोस्ट ग्रेजुएशन का कर रहे हैं। तो चाहे आपका फाइनल सेमेस्टर है, चाहे आपका फाइनल ईयर का एग्जाम है, या आपका बैक कोई आई हुई है, तो उन सब स्टूडेंट्स के एग्जाम हमारे एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच होंगे। ठीक। अब इसमें दूसरी चीज ये है कि एग्जामिनेशन का जो टाइम होगा वो होगा दो घंटे का, इंक्लूडिंग संडे। चाहे उसके बीच में संडे भी पड़ रहा है, मगर एग्जाम का जो टाइम होगा वो दो घंटे होंगे। कोशिश ये की जा रही है कि एग्जामिनेशन आपके कंटिन्यूअस होंगे। जो दो घंटे का टाइम है वो जो है, अगर सिचुएशन नॉर्मल रही तो आपके फिजिकल एग्जामिनेशन होंगे, नहीं तो आपके पूरे चांस है कि open book examination या online examination होंगे। अगर open book examination होते हैं तो आपको क्वेश्चन पेपर बाय मेल या किसी और ऑनलाइन के थ्रू जो है आपके पास आएंगे। आपने उसे दो घंटे के अंदर सॉल्व करके और फिर स्कैन करके सबमिट करना है। इसके लिए आपको एक घंटा एक्स्ट्रा दिया जाएगा, जिसमें आप वेब का यूज़ करेंगे, वेबसाइट में डाउनलोड करेंगे उसको, चाहे प्रिंट करें चाहे कुछ भी करें, फिर उसको स्कैन करके आपने सबमिट करना है। तो इसलिए आपको एक घंटा एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। इसके अलावा इसमें जो आएंगे आपके छः क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपको फोर क्वेश्चन करने हैं। और ये पूरा आप मान के चलो कि ये एग्ज़ाम आपका सिंपल नहीं होने वाला, क्योंकि आपने एग्जाम open book examination का जो मतलब होता है उसमें आप घर पे बैठ के एग्ज़ाम देते हैं। आप अपनी help book, notebook, reference, guide जो भी होता है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो अगर इतना सब कुछ वो आपको करने को दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि पेपर इस तरीके से टिपिकल बनाएंगे कि आपको वो चीज़ें नॉर्मली या आसानी से नहीं मिलेगी, आपको उसे ढूंढने में टाइम लगेगा और तब तक क्या होगा, वो जो उन्होंने टाइम ड्यूरेशन दिए वो निकल सकता है। तो इसलिए आप अच्छे से पढ़ना शुरू कर।
जो अभी ये नोटिफिकेशन आई है वो हमारे केवल फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए आई है या फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए। फर्स्ट ईयर और जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अभी सेपरेट गाइडलाइंस आनी बाकी है, उनके लिए स्पेसिफिक नोटिफिकेशन आएगा। बट आप मान के चलिए जो अभी दिख रही है हमें सिचुएशन दिल्ली की, कि पूरे चांसेस है कि हमारे open book examination होंगे और online examination होंगे। तो जो हमारे पास टाइम ड्यूरेशन होगा वो लिमिटेड होगा, दो घंटे का। दो घंटे के अंदर ही हमें एग्जाम को प्रिपेयर करके सबमिट करना है, चाहे हमने स्कैन करके करना है, चाहे हम अपलोड करेंगे, कोई भी तरीका हो सकता है ऑनलाइन अगर करते हैं तो। ये मान के चलना है कि हमारी स्पीड भी ज़रूरी है, हमें आना भी चाहिए, तभी जाके हम उस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है सब बच्चों से कि आप आज ही से अच्छे से लग जाइए, प्रिपेयर करिए एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि अब एग्ज़ाम के लिए कब एक महीने ही बचा हुआ है। एक बार मैं आपको दोबारा बता देता हूँ open book examination होता क्या है। उसमें जो है आपको जो ये दो तरीके का होता है, इसमें या तो आप क्या करेंगे, अपनी बुक वगैरह रेफरेंस जो भी आपके रिफ्रेशर या नोट्स लेके आप अपनी क्लास में जा सकते हैं, वहाँ बैठ के आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, इन हेल्प बुक का यूज़ कर सकते हैं, जो सिचुएशन हमें अभी दिख रही नहीं है। दूसरा जो है कि आप घर पे बैठ के पेपर देंगे, आपको ईमेल के थ्रू या ऑनलाइन किसी भी जो मेथड है उसके थ्रू जो है आपके पास एग्ज़ाम पेपर आएगा और आपको एक फिक्स टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा। उस दो घंटे के ड्यूरेशन में आपने वो पेपर लिखना है पूरा का पूरा और उसके बाद जो है उसने अपलोड करना है। आप उसके लिए हेल्प बुक का यूज़ कर सकते हैं, मगर जैसा मैंने आपको बताया टाइम की लिमिट होगी, तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है, ठीक। और पूरा मान के चलिए कि पेपर टिपिकल आएगा, जो आपको जो नॉर्मल बुक यूजेस कर रहे हैं आप उनमें आपको मिलने के चांसेस कम है। तो आपको du का जो ये नोटिस आया है उसको अटैच करके दे दूंगा, या आप du की वेबसाइट से भी इसे डाउनलोड करके एक बार अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। आगे कोई भी जो du का नोटिस आता है या कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो मैं ज़रूर आपके संग शेयर करूंगा। तब तक आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, उनको बोलिए कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि उनको आगे कॉमर्स से रिलेटेड जो है वीडियो और इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और कमेंट ज़रूर करें।